Hello friends, once again welcome back to my channel. तो आज बनाएंगे हम केक। मेरा वीडियो थोड़ा सा लेट हो गया, उसके लिए सॉरी, लेकिन आपको वीडियो ये बहुत ही अच्छा लगने वाला है, आप इसको पूरा ज़रूर देखें। तो हमने लिया है दो कप, दो कटोरी मैदा, एक कटोरी पिसी हुई चीनी, आधा कटोरी मिल्क पाउडर एंड थोड़े से नट्स, आधा कटोरी हमने तेल लिया है। आप घी भी ले सकते हो, लेकिन सर्दियों में घी जम जाता है। और बाकी के कुछ सामान है वो मैं आपको बारी बारी से बताने वाली हूँ। तो हमें पहले दो कटोरी मैदे को अच्छे से छान लेना है और हमें छानना इसलिए है कि इससे क्या होगा कि बाद में जो स्पंज है ना बहुत अच्छे से बनता है, इसलिए इसको छानना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसको हम छान लेंगे अच्छे से इसमें, और इसी में हम डाल देंगे पिसी हुई चीनी, इसको भी हम छान लेंगे। हमारे जो सारे सामान है, मतलब केक बनाने का जो भी मटेरियल है, हम उसको सबको ही छानेंगे, क्योंकि इससे बहुत ही अच्छा केक बनेगा। आप एक बार ज़रूर इसी तरह से ट्राई करें और आसानी से घर पे मार्केट जैसा भी बन जाता है अगर आप उसको अच्छे से आ, करोगे तो। मैं भी इसी तरह से बनाती हूँ। इसको चम्मच की सहायता से आप अच्छे से करें, क्योंकि इसमें थोड़े थोड़े रह जाते हैं। तो ये मैंने मिल्क पाउडर डाल दिया। बहुत ही बढ़िया केक बनने वाला है। आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। एक एक से मैं सारी इसमें ये हमने डाल दिया बेकिंग पाउडर और इसको भी हम छान लेंगे इसी तरह से। आप देख सकते हो कि किस तरह से मैं लग कर रही हूँ। ये है थोड़ा सा हमें डाला है आधी छोटी चम्मच सोडा, बेकिंग सोडा, और ये है थोड़ा सा चुटकी भर नमक। ये नमक डालने से भी टेस्ट बहुत ही अल्टीमेट आता है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। इसको भी हम अच्छे से छान लेंगे। सारे चीज़ें हमने, सारा मटेरियल हमने अच्छे से छान लिया है। इसको अब बढ़िया से कर देंगे मिक्स और ये देखिए इसका कलर बहुत ही सुंदर आएगा। अब इसमें डालेंगे हम दो चम्मच दही। दही को भी हमें ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है और अगर आपके पास दही नहीं है तो आप इसमें नींबू का इस्तेमाल भी कर सकते हो। इसी के साथ डाल देंगे हम इसमें ऑयल। मैंने जो ऑयल होता है रिफाइंड ऑयल वो ही यूज़ किया है। आप चाहो तो घी भी यूज़ कर सकते हो, बट सर्दियों में घी बहुत जम जाता है ना, तो इसलिए ये ऑयल बहुत सही रहता है। अब इसमें हम डालते जाएंगे दूध थोड़ा थोड़ा और इसको बढ़िया सा इसका बैटर बनाएंगे। आप देख सकते हो मैं इसमें पूरा एक साथ नहीं डालूंगी, थोड़ा थोड़ा करके इसको मिक्स करते जाएंगे, और क्योंकि इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं पड़नी चाहिए, नहीं तो हमारा केक ख़राब हो जाएगा। आप इस तरह से इसको स्लो हाथ से अच्छे से मिक्स, ज़्यादा हमें इसको तेज़ से नहीं करना है, नहीं तो जो स्पंज होती है केक में वो नहीं बनती है। इस तरह हल्के हाथों से हम इसे मिक्स करेंगे। आप देख सकते हो मैं इसको बहुत ही हल्के हाथों से मिक्स कर रही हूँ। हमें हमें इसी तरह से इसको मिक्स करना है।
बहुत ही बढ़िया केक बनेगा, आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। घर पर ही आप जब चाहे आप इस तरह से केक बना सकते हैं। इसमें हाँ वनीला एसेंस का भी यूज़ करेंगे हम, वो मैं आपको अभी बताऊंगी कि वो सबसे लास्ट में करेंगे जब हमारा ये मिक्स हो जाएगा। उसके बाद इसको हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। और आपको किस तरह का केक पसंद है वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि तो अगर आपको चॉकलेट केक पसंद है या कोई और, तो वो भी मैं रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो इसलिए इस तरह से हम केक का बैटर तैयार करेंगे। केक तो मैं काफ़ी बनाती हूँ, बहुत पहले से मेरे को बहुत अच्छा लगता है केक बनाना, कुकिंग करना, तो इसलिए मैंने इसको बना बना के बहुत मेरी प्रैक्टिस हो गई है। अगर आप पहली बार बना रहे हो केक तो आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम आएगी, लेकिन अगर आप कंटिन्यू करते रहेंगे थोड़ा-थोड़ा कभी-कभी तो आपके लिए भी ये बहुत ही इजी हो जाएगा। जैसे हम खाना में खाने में कुछ भी बनाते हैं उसी तरह से। तो ये भी एक टेक्निक होती है कि कुकिंग की, कि हम जितना किसी भी चीज़ में हम जितना एक्सपीरियंस से काम करते हैं, जितना काम ज़्यादा करते हैं, जिस चीज़ को ज़्यादा करते हैं वो ही चीज़ हमारे अच्छे हो जाती है। इसी तरह से केक है कि हम जितना बनाते रहेंगे उतनी ही हमारे हाथ की सफाई अच्छी होती है। तो आप एक बार ट्राई करके ना रहें, आप फिर से ट्राई करें, जितनी बार ना बने तो फिर से, क्योंकि मेरी मेरा भी पहली बार में तो मेरा भी नहीं अच्छा बना था। मैं आपको क्यों झूठ बोलूँ, क्योंकि किसी कोई भी काम हो पहली बार में कुछ भी अच्छा नहीं होता है, हमें उसके लिए थोड़ा सा मेहनत करनी ही होती है। तो आप इसलिए चिंता ना करें, डरें नहीं और ट्राई करते रहें कुछ कुछ नया नया। तो ये देखिए मेरा बैटर तैयार हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे हम वनीला एसेंस। वनीला एसेंस आपके पास कोई और फ्लेवर भी है तो आप वो भी ऐड कर सकते हो, आ, लेकिन मुझे वनीला वाला ही अच्छा लगता है इसलिए मैं वनीला वाला ही डाल रही हूँ। आप कोई भी फ्लेवर इसमें यूज़ कर सकते हो, कलर भी यूज़ कर सकते हो। आपको स्ट्रॉबेरी कलर के लिए रेड कलर डाल देना है, आपको येलो कलर भी डाल सकते हैं। आपको कलरफुल चाहिए तो आप कोई सा भी कलर भी इसमें ऐड कर सकते हो, चॉकलेट पाउडर भी ऐड कर सकते हो। आपको जिस तरह से पसंद है आप उस तरह से इसको बना सकते हो, क्योंकि बैटर तो रेडी हो चुका है ऑलमोस्ट। अब बस इसको हमें बेक करना है, बस इसको मिक्स कर देंगे। मैंने इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर भी डाला है फ्लेवर के लिए, और बस बढ़िया से इसको हल्के हाथों से मिक्स करना है, इसमें पूरी ताकत नहीं लगाना है हमें। ये देखिए बहुत ही बढ़िया हो गया ये फ्लॉपी फ्लॉपी। अब इसमें लास्ट में डालेंगे हम एक और चीज़ जिससे केक हमारा लाजवाब बनेगा, तो वो भी हम डालेंगे। आप इसको थोड़ा सा इस तरह से, जिससे इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी ना रहें, तो बस इसको थोड़ा थोड़ा और मिक्स करेंगे इसी तरह से। ये देखिए बहुत ही बढ़िया लुक आया है ना। तो इसी तरह से आपका भी बन जाएगा। इस तरह से इसका एक तार आना चाहिए जब हम ऊपर से गिराएं तो।
आपको क्या खाना पसंद है आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं, उस तरह की वीडियो भी मैं लेके आऊँगी। आप मुझे कम, आप वीडियो काफ़ी लोग देखते हो बट सब्सक्राइब कोई नहीं करता है चैनल को और लाइक भी नहीं करते हो। तो इस आप एक बात सम, कुछ तो अगर हम मेहनत करते हैं तो उसमें एक लाइक और सब्सक्राइब में आपका कुछ नहीं बिगड़ता, वो सारा कुछ फ्री होता है। तो किसी की खुशी के लिए आप एक लाइक और सब्सक्राइब तो कर ही सकते हो, क्योंकि इतनी मेहनत लगती है जो वीडियो में ना वो, तो उसके लिए आप उसकी खुशी होती है, उसको खुशी मिलती है उससे लाइक और सब्सक्राइब करने से। तो उसके लिए मैं अपने लिए ही नहीं बोल रही हूँ, किसी के लिए भी आपको अगर अच्छा लगे तो ही, नहीं तो ऐसा कोई ज़बरदस्ती नहीं होती है इन चीज़ों की। अगर आपको पसंद आए तो आप उसको किसी के भी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करो, क्योंकि उसको बहुत, क्योंकि मैं भी इस तरह से वीडियो बनाने लगी हूँ तो मुझे पता है कि इसमें कितनी मेहनत लगती है। तो इसके लिए आप कमेंट में कुछ भी लिख सकते हो कि हाँ मेरी ये राय अच्छी है कि गलत है। इस तरह से हम इसमें डस्ट कर देंगे मैदे का और उसके ऊपर से हम लगा देंगे ये बटर पेपर। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप एज़ it is इसी तरह से डस्टिंग वाले इसमें बाउल में आप इसमें डाल सकते हो। इसमें टीन का ही हमें इस्तेमाल करना होता है क्योंकि ये जल्दी से इसमें अच्छे से बेक होता है। इसके ऊपर भी हम थोड़ा-थोड़ा घी लगा देंगे। आ, मैंने घी का ही यूज़ किया है या मैंने ऑयल का नहीं किया है। आप घी या ऑयल कोई भी यूज़ कर सकते हो, उसकी कोई टेंशन नहीं है। ये देखिए इस तरह से इसको सेट करके और फिर हम इस बैटर को इसमें डाल देंगे। तो अभी हमें डालने से जस्ट पहले हमें इसमें डाल देना है इनो, क्योंकि हम पहले से इनो को डाल देंगे ना तो इसका जो स्पॉन्ज होता है ना वो मतलब जो फ्लॉपी फ्लॉपी जो बनेगा वो चीज़ नहीं बनेगी। इसमें थोड़ा सा डाल देंगे दूध जिससे अच्छे से ये हो जाए मिक्स इसमें। और ये देखिए हम, मैं इसीलिए बोल रही हूँ कि आप वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि छोटी-छोटी चीज़ें ही इस केक में बिगाड़ देती हैं केक को। ये केक के लिए बहुत ही सीक्रेट होता है कि हम उसको पूरा तरीके से ही बनाएं, नहीं तो वो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे उसका ख़राब हो ही जाता है इस तरह से। क्योंकि हम उसके साथ फ्रेंडली होंगे तो फिर हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर हम उसके साथ फ्रेंडली नहीं हैं, कोई भी चीज़ है तो हम उसको अच्छे से नहीं बना सकते। तो इसके लिए भी हमें फ्रेंडली होना पड़ता है कि किस टाइम पे हमें क्या करना है, कितना हीट रखना है उसमें। तो ये सारी चीज़ें इस केक के लिए बहुत मायने रखती हैं। ये सारा हो गया है, इसको हम थोड़ा सा टैप कर देंगे, मतलब उठा के थोड़ा सा इस तरह से टैप कर देंगे जिससे इसमें एयर ना रहे। और उसमें ऊपर से आप जो भी चाहो चेरी, टूटी फ्रूटी या नट्स वगैरह आप उससे इसको अच्छे से डेकोरेट कर दें।
जिससे बहुत ही खूबसूरत दिखेगा देखने में। और ये मैंने बनाया है न्यू ईयर के लिए, और न्यू ईयर तो निकल गई लेकिन मेरा वीडियो अभी तक रह गया, नहीं डल पाया, तो उसके लिए सॉरी। लेकिन मैंने सोचा कि केक तो हम कभी भी बना सकते हैं, तो इसलिए मैंने ये वीडियो आपके साथ शेयर किया। ये मैंने न्यू ईयर के लिए, हमने पार्टी के लिए, हमने घर में ही पार्टी की थी, उसके लिए हम मैंने बनाया था। तो सोचा मैंने कि आपको भी मैं ये रेसिपी बता दूँ। तो कैसी लगी रेसिपी तो आप मुझे कमेंट में ज़रूर लिखें, प्लीज़ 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 ज़रूर लिखें। और thank you, thank you for watching. आपने ये अगर मेरी वीडियो पूरी देखी है तो उसके लिए, अगर नहीं देखी है तो आपको कोई कुछ कह ही नहीं सकता अगर नहीं देखी है तो, लेकिन अगर देखी होगी तो आप ज़रूर मेरी समझोगे मेरी बात। इस तरह से मैंने ये है ब्लैक अंगूर होते हैं वो हो जाते हैं, ऐसे ब्लूबेरी जैसे लगते हैं ये, तो इस तरह से मैंने इनको ये वाइट पे ये उभर के आ रहे हैं इसलिए ये कलर दिया मैंने इनको। और आप इसको और भी अच्छे से डेकोरेट कर सकते हो, लेकिन मेरे दो छोटे-छोटे बच्चों के साथ मेरे को जो होता है वो मैं कर लेती हूँ, जितना होता है उतना। आ, मैं इतना ज़्यादा टेंशन भी नहीं पालती हूँ, जैसा होता है वैसा ही मैं दिखाती हूँ, जो घर में यूज़ होता है वो ही मैं अपने वीडियो में दिखाती हूँ। मैं कुछ एक्स्ट्रा या कुछ दिखावा करने की कोशिश नहीं करती हूँ, मेरे पास जो होता है उसी का ही मैं यूज़ करती हूँ। तो आप मेरे वीडियो देखते हो कि नहीं देखते हो क्या है वो मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे ये खुशी मिलती है कि मैं कुछ बना रही हूँ या कुछ कर रही हूँ तो मैं उसको किसी और के लिए भी दिखा सकती हूँ, जिसको ज़रूरत है वो देख सकता है, जिसको नहीं ज़रूरत है तो नहीं देख सकता। और नहीं देखे कोई दिक्कत नहीं है, मेरे को इतना टेंशन नहीं होता है कि कोई मेरी वीडियो देखे ही देखे, लेकिन मुझे इससे अच्छा लगता है। मैं चाहती हूँ कि कोई जिसको ना आए, वैसे तो काफ़ी वीडियो होते हैं यूट्यूब पे कुकिंग वाले, काफ़ी चैनल होते हैं, बंदा उसी को देखेगा, लेकिन मुझे इस चीज़ से अच्छा लगता है इसलिए मैं ये करती हूँ और कोई दिक्कत नहीं है। बस इसको पकने के बाद हमें इसको, मैंने इसको एक घंटे ही पकाया है, जिससे मुझे थोड़ा सा अच्छा सा पक जाता है तभी अच्छा लगता है। इसको हमने लो टू मीडियम पे रखा था, कभी मैंने इसको मीडियम करा फ्लेम को और कभी मैंने इसको लो करा, तो इस तरह से मैंने इसको एक घंटे पकाया पूरा। और उसको ठंडा होने के बाद हम इसको निकाल लेंगे। इस तरह से ये देखिए साइड अपनी अपने आप छोड़ देगा ये देखिए केक, और ये बहुत ही बढ़िया बन के रेडी हुआ है, यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी बना था। आप इसको मैदे का बनाया मैंने, लेकिन इस आटे का भी बना सकते हैं इसको, और आप चाहो तो इसको आटे का भी बना सकते हो। मैं आटे का भी काफ़ी बार बनाती हूँ बच्चों के लिए, कभी-कभी मैं मैदे का भी बना लेती हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। तो।
आप ये ज़रूर ट्राई करें। अगर आप चाहो तो इनको नट्स को थोड़ा थोड़ा फ्राई करके आप इसमें सारे नट्स यूज़ कर सकते हैं। उनको थोड़ा फ्राई करके और थोड़ा दरदरा कूट के आप इसको अंदर भी डाल सकते हो और तो ये बहुत ही क्रिंची क्रिंची लगेगा अंदर से। या फिर टूटी फ्रूटी भी आप अंदर इसमें डाल सकते हो, बहुत ही सुंदर लगता है ये दिखने में। लेकिन बच्चों की वजह से मैंने ऐसा नहीं बनाया। आ, मुझे थोड़ा सा बस ऊपर से थोड़े से दिखाने के लिए मैंने लगाए हैं और बाकी मैंने नहीं अंदर नहीं डाले हैं क्योंकि बच्चे खाएंगे ही नहीं तो फिर हम बनाएं किस लिए, तो इसलिए थोड़ा सा मैंने ऐसे रखा है। ये बहुत ही सुंदर बना है, बहुत ही स्पंजी बना है और सॉफ्ट भी बहुत बना है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इस तरह की रेसिपी बहुत ही अच्छी बनती है। और अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब और लाइक किए बिना बिल्कुल नहीं जाओगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी तो thank you, thank you for watching, love you all. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।